तो फानेंशल मेनेजमेंट के अंदर 75 मार्क्स का आपका एक्जाम आने वाला है जो हम आज डिसकस करेंगे 75 में क्या क्या पढ़ेंगे कितने chapters हैं कब कब हमारा syllabus खदम हो जाएगा कैसे कैसे classes चलेंगी और हमें क्या क्या reference लेना चाहिए जो कि हमें 4 semester में pain हुआ था वो दिक्कत ना आए क्योंकि देखो मैंने course का fee जो है बिल्कुल flat रखा है मैं चाहता तो एक महने बाद भी start कर देता उसमें मेरा क्या होता एक महने मेरा बच जाता उसके अंदर क्या होता एक महने बाद करूँ या दो महने में बाद start करूँ फिर से वही कहानी आ जाते कि एक दिन में आप 4-4 classes देख रहे हो मैं 2-2 घंटे ले रहा हूं classes फिर वो दिक्कत आ जाएगे अभी हफते में 3 दिन ल जाता है तो उसके बाद हमारे पास काफी सारा टाइम बच जाता है सेप्टेमर एंड या मान लेतने हैं अक्टूबर 15 अक्टूबर तक भी खतम हो जाता है काफी टाइम बच जाता है जिसमें हम 10 ये कर सकते हैं और extra effort लगा सकते हैं कि paper कैसा भी आये हम attempt कर सकते हैं हम जातार बच्चों के mind में तो ये था ही नहीं कि first time offline paper हो रहा है जातार बच्चे सोच रहे थे कि हम pass हो जाए इस बार देखते हैं अगले बार तयारी करेंगा कोई बच्चा ये mind में लेकर intention चली नहीं जा था कुछ बच्चे लेकर चल रहे हों कि 75 out of 75 है mind में था ही नहीं और question paper का एक भी question ऐसा नहीं होगा जो हमें नहीं आता होगा in fact और वाला question भी आता होगा क्योंकि 10 question आने होते हैं आपने देखा और में आता है तो सारा का सारा question हमें आता होगा तीन दिन class लेंगे one hour की classes चलेगा कोई जल्दवाजी नहीं है और proper तरीके से maximum question class में solve करेंगे क्या करने वाले notes जो मैं अभी ready हो रहा है मान के चलो आप अभी जब तक notes आपके हाथ में नहीं आ जाता hard copy तब तक के लिए या मैं PDF डालता रहूँ है application के अंदर है जो offline बच्चे उनको मैं print out या PDF जैसे भी है वो मैं provide कर दो हूँ है ठीक है मान के चलो तीन दिन classes होगी एक chapter जो आप देखोगे college में जाओगे तो जो books चलता है हमारा mainly चलता है आरपी रस्तोगी book मैं book का भी बता दू आरपी रस्तोगी सारे डियू के अंदर जैसे कि आपने four semester में accounts में देखा होगा सारे college में JR मोंगा लगवा रहे थे या फिर आपने cost में देखा होगा जाहर से जादा college में महिश्वरी मित्तर लगवाते हैं सेम ऐसे आरपी रस्तोगी चलता है इसके साथ साथ भी बहुत सारे और writer हैं लेकिन डियू के अंदर वो prefer नहीं होता exam के लिए तो मैंने क्या करा जो अलग से writer हैं उनके भी कुछ-कुछ questions मैंने लिए हैं आरपी रस्तोगी के book के भी maximum questions आपको उसी pattern पे मिलेगा और plus last year के जो past में आए हुए है question वो भी मिलेगा और सारा question आपको systematic way में मिलेगा systematic का मतलब जैसे topic कर रहे हैं हमने एक question किया book में पता ही क्या होता है एक question मेरे साथ सबसे ज़्यादा जो problem हो रही है book के अंदर पहले question 5 करो फिर 7 करो फिर 9 करो ऐसा हो रहा था फिर आजाओ अब third कर लो क्योंकि वो topic wise मुझे वहाँ लेके जाना होता था books बनाने पर मेरा इसलिए main था कि मैंने पहले question first उठाया मैंने चार question homework में दे दिया उसी pattern के फिर अगली class में आए 5th question मैंने 6 question नए pattern के करवाए उससे आगे के question continue इससे क्या होगा एक continuity बनी रहेगी हमारी बस ये purpose है ठीक है न तो इसके अंदर क्या क्या chapter है और financial management क्या बात करता है एक बार हम वो भी देख लेंगे ज्यादा chapters नहीं है और इसके अंदर काफी छोटे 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 chapter है सिर्फ दो chapter है जो कि थोड़े से बड़े chapter माने जाते हैं तो financial management देखो finance की अगर मैं बात करूँ तो इसका मतलब simple सी बात है पैसा पैसे को manage करने की बात है और पैसे को manage करने का किस sense में यह बनता है कि जो हम loan लेते हैं जो loan लेते हैं वो हमारे पास एक तरीके से पैसा ही आता है loan लेंगे तो इस loan के उपर जो rate होता है जो rate होता है वो हर किसी का different होता है आपने देखा होगा SBI आपको 10% पर ब्याज दे रहा है Punjab National आपको 11 पर दे रहा है साइद ICIC आपको 9 पर दे दे rate rate of interest अलग होता है तो हमें कौन सा option choose करना है और सिर्फ आज के दिन को सोचते वे नहीं हमें future तक के payment को यानि जो पैसा 1 रुपे की value है future से लेके आज तक हमें पूरा factoring करना होता है और ये हम real life में financial management apply नहीं होता ये सिर्फ decision making के काम आता है जैसे कि for example मैं सोच रहा हूँ कि आज एक machine ले लेता हूँ और वो machinery आज के date पे 5 करोड रुपे का है और उस machinery से अगर हम 6 करोड रुपे कमा लेते हैं 5 करोड की machinery ली और उससे अगर 6 करोड की income हो रही है तो हम वो machinery खरीद लेंगे तो ये क्या है ये सारा chapter जो चलेगा ना पूरी book जो होगी वो क्या होगा एक project बनाते हैं आपने सुना होगा है कई बार कोई बोलता है project management का काम कर रहे है इस project पे काम कर रहे हैं तो project का मतलब क्या है actual नहीं है हमें एक रास्ता मिल जाता है उस हिसाब से हम decision लेते हैं तो यहां पे finance related हमें different different चीज़े सिखाई जाएगे जैसे कि machinery आपको खरीदना है नहीं खरीदना जैसे कि आपको loan कहां से लेना चाहिए debenture issue करना चाहिए या loan लेना चाहिए या equity issue करना चाहिए जैसे कि आपके पास कितना पैसा anytime available होना चाहिए जिससे deficiency नहीं हो जो कि working capital है जैसे dividend कितना आपको देना चाहिए finance के अंदर ये सारा सिखाए जाएगा जैसे कि आप ब्याज पे पैसे लोगे तो future में कितना return करोगे कितने पैसे आज धीरे धीरे जमा करो ये सारी चीज़े सिखाए जाएगे यानि सारी बाते पैसे से related होगी fund से related तो आगे जो MBA करेंगे ना जो student उसके लिए वो करते हैं जादा तर commerce वाले बच्चे जो MBA करते हैं MBA in finance MBA हर category का अलग-अलग होता है MBA HR में भी होता है MBA finance में भी होता है MBA आप जिस field में marketing में करना चाहते हैं तो हम जादा से जादा चूज करते हैं MBA finance उसके अंदर ये वाला subject बहुत important role करता है ये subject के अंदर कहां use होता है lower division पे आपको दिखेगा ही नहीं जो top level का management है finance का decision कौन लेगा सबसे top level का हमें loan लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए उससे नीचे वाले जो accountant है या उससे low level के जो है वो क्या करते हैं वो तो basically बस implementation के काम करते हैं हमारे आप business study में पढ़ते हो कि सबसे होता है top level management middle level और lower top level management क्या करता है formulation करता है goal decide करता है middle level क्या करता है उसको आगे execute करता है और जो lower level पे होता है वो क्या करता है execution करता है तो middle level पे CA वगरा बैठा होता है lower level पे आपका accountant बैठा हुआ है और top level पे जो SFM financial decision लेता है MBA वाले वो बैठे होते हैं जो कि सारा decision लेते हैं तो sir इसमें क्या क्या chapter है सबसे पहले तो एक basic रहता है हमारा हर किसी subject के अंदर पहला chapter तो basic रहता ही रहता है और ये वाला जो chapter है वो theory का chapter है इसके बाद क्या है इसके अंदर sir इसके अंदर एक है time value of money time value of money sir time value of money क्या है थोड़ा नाम अलग कर दिया गया इसके अंदर हमारा basically जो interest की बात कही गई है PRT, simple interest, compound interest उससे related कुछ हमें और भी चीजे extra मिलेगा business math के अंदर आपने पढ़ा हुआ है ये थोड़ा बहुत जिसने भी पढ़ा है second semester या four semester में जब भी पढ़ा है business math या stats पढ़ा है उसके अंदर ये रहता है लेकिन online सारे exam हुए हैं तो आपने नहीं पढ़ा होगा maybe हो सकता है तो वो सारी बाते करेंगे इसके बाद हमारा आता है एक chapter capital budgeting capital budgeting इसके अंदर क्या सिखाये जाता है capital का मतलब यहाँ पे है assets से assets हमें खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए उसका decision यहाँ सिखाये जाएगा ये chapter में बोलू तो most important chapter है मैं सारी चीजे पहले ही बताते जा रहा हूँ और इसमें से एक question 15 marks का आना बिलकुल तह है कि 15 marks का इसमें से question पूछा ही पूछा जाएगा थोड़ा सा lengthy chapter है थोड़े से लेकिन interesting है इसमें कोई भी ऐसा chapter नहीं है जिसके अंदर आप थोड़ा बोर हो जाओ सारे shorts के हैं short chapter है और interesting है सारा इसके बाद आता है हमारा एक और chapter जिसका नाम है cost of capital cost of capital sir cost of capital के अंदर क्या है इसके अंदर आपको सिखाये जाता है loan लेने का technique ये chapter भी हमारे exam के अंदर important है और इसमें से भी हर बार question पूछा जाता है कई बार 10 का भी आता है और कई बार 15 नंबर का भी आता है इस chapter में से question और कौन सा chapter है इसके बाद हमारा एक chapter आता है leverage इसके बाद एक chapter आता है leverage देखें नाम बिलकुल अटपटा सा लग रहा होगा leverage क्या है ये ठीक है लेकिन हम जब पढ़ेंगे ना तो सबसे आसान chapter देखा जाए तो यही है हमारे book के अंदर कौन सा leverage compare करें तो वैसे तो पूरी book की आसान है लेकिन comparison फिर भी करें तो यह आसान है leverage leverage के बाद फिर leverage में क्या सिखाए जाता है leverage में हमें कुछ techniques बताए जाते हैं इस तरीके से decision making कैसे लिया जाता है इसके बाद अगर अगले chapter की हम बात करें तो अगला chapter हमारा जाता है value of firm value of firm यह सारे chapters हैं अब मैं unit की बात नहीं कर रहा सबसे पहले तो मुझे एक बात यह समझ में नहीं आते कि कुछ बच्चे जो है do के अंदर या फिर कहीं पर unit होता है मैं unit की बात नहीं करता भाई मुझे सारे chapter करने तो मुझे unit से क्या ले ना देना कि किस unit में कौन सा आ रहा है अगर unit की बात करोगे तो first unit यह दो chapter का यह अकेला unit है यह तीनों मिला के एक तीसरा unit बन जाता है एक चौथा unit है एक पांच पाई unit है पांच unit रहते हैं एक एक कुशन आता है ठीक है ना इसके बाद हम अगले chapter पर और चलते हैं आगे तो अगला chapter हमें मिलता है dividend decision dividend policy कहलो और sir इस वाले subject में क्या theory भी आएगा देखो theory 10 marks का आप expect कर सकते हो जो कि 10 से 15 marks का theory होगा जो कि इस chapter से बनता है mainly first chapter से और बाकी सभी practical question जितने भी होगे उसके option में मिल सकता है आपको theory लेकिन practical होगा जरूर आपका हर किसी में ठीक है इसके बाद और कोई chapter है कैसर बिलकुल इसके बाद और भी chapter है चैप्टर का नाम क्या है चैप्टर का नाम है हमारा working capital working capital इसके बाद और कौन सा चैप्टर है cash management mgt कर देता हूं मैं cash management इसके बाद कौन सा चैप्टर है receivable इसके बाद हमारा है receivable इसके बाद कौन सा चैप्टर बनता है हमारा इसके बाद बनता है हमारा inventory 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 basically आपने पढ़ा हूआ है costing में वही सेम है जो की था हमारा EOQ वाला आपको याद दिलाओं जिनोंने पढ़ रखा उनको थोड़ा बहुत याद होगा EOQ वाला जो था वही है inventory basically ठीक है ये पूरा का पूरा syllabus है आपका exam 75 का आता है उसमें choices भी होंगे unit की बात करें कि सर किस unit के अंदर कौन सा चैप्टर फॉल करता है हमारा तो यहाँ पे अगर unit के terms में लेके चले तो आप देखोगे क्योंकि काफे सारे बच्चे ऐसा check भी करते हैं ना कि हम slivers में check कर ले sir गलत तो नहीं बता रहे हैं यह unit 1 है यह unit 1 है इसको important इसलिए बोला यह क्या है unit 2 पाँच unit रहते हैं में ली आपके हर slivers के अंदर और ध्यान रखना unit 1 और unit 2 इसके अंदर ना काफे सारे topics अलग-अलग divide कर दिया गया है जैसे capital budgeting एक अलग कर देते हैं capital budgeting के technique से अलग कर देते हैं यह है एक ही जीज़ ठेक है न यूनिट 3 की बात करें तो यह सारा का सारा chapter आ जाता है unit 3 के अंदर Sir unit 4 की बात करें तो यह बहुत important है इसमें से 15 नंबर का question आएगा और इतना आसान है कि यह 2 से 3 classes में खतम भी हो जाता है तो यह हमारा unit आ जाता है कौन सा unit 4 और यह सारा chapter मिला लो और इसका बनता है हमारा एक unit number 5 ठीक है इसके अंदर involve क्या रहेगा पढ़ते टाइम पर हमें क्या चीज़े समझना है share से related जादा बाते बोली जाएगी जो मैं हर एक unit में बोल दूँ तो इसके अंदर normally चीज़े हैं यह वाला तो मैं chapter सबसे last में cover करता हूँ theory का part है यह वाला जो chapter है इसमें selective machine को खरीदना बेचना assets को खरीदना बेचना उसके उपर different technique लगाना यहां पर आ जाता है यह पूरा का पूरा chapter share से related है कि हम share market में पैसे invest करें या ना करें वो सारी चीज़े भी सीखोगे यह वाला सारा chapter हो जाता है हमारे business में जो पैसा access पढ़ा हुआ है कई बार होता है ने sales करके हम bank में रख रख है हमने तो उस पैसे का access का कहीं इस्तेमाल कर सकें तो हमें अच्छा return मिल पाए तो यह तो आप देखोगे सब में आपका कहीं न कहीं management आ रहा है और इसलिए syllabus का और subject का नाम पर जाता है क्या financial management तो यह आपका पूरा का पूरा syllabus है कौन सा chapter कितने काएगा जैसे जैसे chapter start करेंगे वैसे वैसे मैं आपको सारी चीज़े एक एक करके बताता जाऊँगा पहले कौन सा chapter start करेंगे मैं first सबसे पहले ये वाला chapter start करूँआ जो कि हमारा chapter है leverage जो कि definitely अगली class से हम start करेंगे आज हमने बस just एक intro मैंने दिया है कि यह इसलिए बस है आप सभी इसको note भी करेंगे चाहे आप इस तरीके से point बना के note कर लें एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस so that आपको याद रहे हम पहला chapter जो हम start करेंगे वो रहेगा हमारा leverage of firm ठीक है न उसके बाद धीरे धीरे हम करेंगे उसी के according तो अब आपके अगर कुछ इस subject से लेके देखो एक management accounting भी है बच्चों के पास तो management accounting की मैं भी discuss नहीं कर रहा है जब उसका हम start करेंगे तो उसकी बात करेंगे मैं अभी फिलाल इसकी बात करता हूँ financial management सब के पास है यह honors वाले बच्चों के पास भी है program वाले बच्चों के पास है हाँ program वैसे कुछ बच्चे ऐसे कहते हैं कि sir हमारे पास option मिल जाता है तो option में HRM भी available है और इसके साथ law भी available है शायद industrial law available है तो आप देखो मैं simple सी बा आगे study नहीं करना graduation के बाद तो आपकी मर्जी जो मर्जी choose करो बच्चे तीन तरीके के हैं एक जिसे आगे study नहीं करना अपने business है हमारा हम उसी business में enroll रहेंगे या फिर हमने कुछ और decide कर रखा है दूसरा student वो है जिसको theory से नफरत है तीसरा जो बोलता है कि मुझे के पता ह नहीं है कि क्या करना तीनों तरीकी के बच्चे हैं तो देखो जिनका अपना graduation पे stop करना है वो ये ले ना ले कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन अगर उसे theory समझ में नहीं आता जल्दी learn करने में दिक्कत है तो go with financial management मैं कहता हूँ सारे accounts में से ये easy रहता है और इसके questions बनाते हैं प्रोजेक्ट क्या होता है कि statement के तरीके से represent करते हैं और हम सामने present करते हैं कोई account नहीं बनना यहाँ पे इसके बाद labor law लेवर लो या industrial law कहलो वो लेके आप आगे further continue कर सकते हो अगर stop करना है जो आगे further MBA, M.com करना चाहते हैं CA करना चाहते हैं तो ये subject आगे ये 10 बच्चे कर रहे हैं तो उसके लिए कोई coaching है नहीं मिलेगा तो वो करना पड़ेगा आपको self, self आप तभी कर पाओगे जब आपने पहले graduation में पढ़ा हो, अगर मान लेते हैं MBA में industrial law भी है और MBA में FMBA, industrial law अभी भी आप self करोगे तो तब भी self कर सकते हो ना, लेकिन MBA के अगर आपने अभी industrial law चूज कर लिया सिर्फ practical के डर से और MBA में आ गया तो ये subject पढ़ाने वाला कोई नहीं है, पढ़ाए कैसे जाएगा आपको उस time पे ठीक है FM मिलेगा आपको FM मेरे पास MBA में तो बोला जाएगा ठीक है FM हम graduation में start कर रहे हैं उसी batch में हो जाएगा, जो CA क ये बच्चे हैं, अगर जिन्होंने अच्छे से FM पढ़ लिया, इंटर के अंदर paper number 8 है, strategic आपका financial management या FM E को बोलते हैं, तो वहाँ पे जिस बच्चे ने graduation अच्छे से करें पूरा points क्लियर हो जाता है, लग बग लग बग, सिर्फ मान लो 20% रह जाता है, final के अंदर जो जाता है, उसको बोल दिया जाता है, SFM और वहाँ advanced level करें, क्योंकि ये final है, तो आपका advanced level करी हो, ठीक है, अब किसी का अगर कोई doubt वगएरा है, तो वह आप पूछ लीजिए, हम अगली class से chapter को start करेंगे, मैं बात करूँ आपके career से related, तो अभी से goal, YouTube देखो, YouTube पे देखा जाना है, तो धेर सारे, जो भी चीज़े ढूंते हो ना, कोई ना, कोई आपको explain कर रहा होता है, वेदर MBA करना है, मैं MBA की अगर मैं बात करूँ ना, तो कुछ बच्चों के mind में रहता है, MBA IM से होता है, जिन तीन colleges ऐसे हैं, जिसके अंदर MBA करने के बाद, job आपकी surety रहती है, और बहुत अच्छा package मिलता है, एक IM होता है, एक आपका जो होता है, IBS होता है, Indian Business School होता है, और एक है आपका FMS, तीन colleges ऐसे हैं, जो की है government college, लगभग, लेकिन government college होते वे भी, इनकी fees जो है, मान लेते हैं के IM की fees 20-22 लाख रुपए हैं, fee structure की बात करें, इस 20-22 लाख को आपको नहीं सोचना, जो बच्चा यह सोच के कर रहा है के 20-22 लाख रुपए कहां से लाएंगे, आपको सिर्फ जाके college में admission लेना है, और सारा का सारा funding bank करता है, सारा funding कौन करेगा, bank, और वहां से हर बच्च लाख रुपए महनी के जाता है, maximum का कोई limit नहीं है कि किस organization में जा रहा है, मैं कह रहा हूँ आपे, तो आप सोच रहे हो कि सर, इसके अंदर fees है, मैं again कहना चाहूँगा, कि भाई, आपको आगे further study करना है न, अगर अच्छे colleges से करते हो, MBA वगएरा, तो आपको fees के बारे में नहीं सोचना, बस cat का exam crack करो और वहां तक पहुचो आप, that's it, जिसको जो भी course करना है अभी decide करना है आपने साथ के साथ, ठीक है न?